चंपा सोचने लगी, एक बार माँ ठीक होकर घर आ जाए, फिर आगे जो होगा देखा जाएगा। तभी पड़ोस वाली भाभी आ गई और चंपा से उसकी माँ का हाल चाल पूछने लगी। चंपा ने कहा, भाभी इलाज चल रहा है, जल्दी ही ऑपरेशन भी हो जाएगा और मेरी माँ ठीक होकर घर आ जाएगी। पड़ोस वाली भाभी बोली, चंपा हम तो रोज भगवान से यही प्रार्थना करते हैं कि आंटी जी जल्दी से ठीक हो जाएं। चंपा, वैसे पैसा तो बहुत लगेगा ना आंटी जी की बीमारी में, कैसे इंतजाम करेगी तू चंपा? चंपा ने कहा, भाभी सब हो जाएगा, आप चिंता मत करो। और भी इधर उधर की बात करके भाभी फिर अपने घर चली गई, क्योंकि बच्चे अब चंपा के पास ट्यूशन पढ़ने आ गए थे, वरना भाभी कहाँ टलने वाली थी जब तक कि सब कुछ खोद खोद कर ना पूछ लेती और सारे मोहल्ले की खबर चंपा को न सुना देती। चंपा ने भी अब राहत की सांस ली कि चलो भाभी से जान बची। रात को चंपा बहुत देर तक सोचती रही कि जो मैं कर रही हूँ क्या वो ठीक कर रही हूँ, और खुद ही उत्तर देती हुई बोली, चंपा वैसे भी इसके अलावा तेरे पास कोई और चारा नहीं है। चंपा को अब श्रीकांत का साथ अच्छा लग रहा था। उसने पहले ही साफ-साफ सब कुछ क्लियर कर दिया था, अब उस पर शक की कोई गुंजाइश नहीं थी चंपा को, क्योंकि श्रीकांत कॉन्ट्रैक्ट मैरिज से पहले ही पैसे उसके बैंक में डलवा रहा था, तो चिंता वाली उसे कोई बात नहीं लग रही थी। जैसे तैसे विचारों में डूबते उतरते कब चंपा को नींद आ गई पता ही नहीं चला। सुबह देर से चंपा की आंख खुली तो जल्दी जल्दी तैयार होकर हॉस्पिटल पहुंच गई। श्रीकांत तो हॉस्पिटल में पहले ही आ चुका था। आज उसकी दादी का हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने वाला था, उन्हीं का पेपर वर्क श्रीकांत कर रहा था। चंपा श्रीकांत का वेट करके अपनी माँ से मिलने चली गई। माँ ने भी आज चंपा को देखा तो चंपा ने माँ को देखा तो चंपा को माँ आज कुछ कमज़ोर सी लग रही थी, या यह उसका वहम था। चंपा माँ के गले लगकर चंपा ने पूछा, माँ तू कैसी है? माँ ने बड़ी धीमी आवाज़ में कहा, अच्छी तो हूँ बेटा। चंपा सर सहलाने लगी माँ का। माँ ने कहा, वो क्या नाम था उस लड़के का? अरे दिमाग से ही निकल गया चंपा, अच्छा सा नाम था ना? चंपा बोली, हाँ माँ श्रीकांत। माँ ने कहा, हाँ हाँ वही बेटा, वही आज नहीं आया क्या हॉस्पिटल?
चंपा ने कहा, माँ आया होगा, मिला नहीं है। आज उसकी दादी की हॉस्पिटल से छुट्टी होने वाली है, वह उसी में लगा होगा। माँ बोली, अच्छा चंपा, जितनी जल्दी छुट्टी हॉस्पिटल से हो जाए उतना अच्छा है। यहाँ तो रात दिन मरना जीना हाय तौबा मची रहती है। चंपा ने कहा, माँ आपकी भी छुट्टी हॉस्पिटल से जल्दी करा लेंगे, जल्दी से एक बार ऑपरेशन हो जाए। माँ कुछ नहीं बोली और छत की ओर देखती रही, जैसे चंपा की बात का उसे विश्वास ही ना हो। थोड़ी देर बाद चंपा को वहां से बाहर जाना पड़ा। बड़े डॉक्टर साहब राउंड पर थे। चंपा बाहर पहुंची तो श्रीकांत उसका ही इंतजार कर रहा था। श्रीकांत बोला, हाय चंपा, माँ की तबीयत कैसी है? चंपा ने कहा, ठीक है, वह आपको ही पूछ रही थी। श्रीकांत ने कहा, मैं पेपर वर्क कर रहा था, जब बड़े डॉक्टर साहब का राउंड खत्म होगा तभी छुट्टी मिल जाएगी। चंपा ने कहा, बारह तो बज ही जाएंगे। श्रीकांत ने कहा, हाँ चंपा, इतना टाइम तो लग ही जाएगा। चंपा ने कहा, तो उसे उससे पहले ही मैं चली जाऊंगी घर, मैं दादी से जो बाद में मिलूंगी। श्रीकांत ने कहा, एज you wish, यानी ठीक है, जैसा तुम्हें सही लगे। चंपा घर चली आई। श्रीकांत दादी को घर ले गया। दादी की एक ही रट थी, बहू से कब मिलाएगा बेटा, तूने कहा था कि घर पहुंचकर मिलाएगा। श्रीकांत ने कहा, हाँ कहा था दादी, पर समय तो दो, मिला दूंगा, मने कहाँ कर रहा हूँ मैं। रजिस्ट्रार ने इस हफ्ते के बाद की डेट दी थी और आज शुक्रवार है, यानी अभी दो दिन बाकी हैं कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के लिए। और वह चंपा का इशारा भी समझ गया था, बाद में मिलेगी दादी से, यानी मैरिज के बाद ही दादी को दो दिन और संभालना होगा। दूसरे दिन श्रीकांत सुबह ही हॉस्पिटल पहुंच गया। चंपा उसे रिसेप्शन पर मिल गई। चंपा ने आश्चर्य से पूछा, आप सुबह सुबह यहाँ हॉस्पिटल में, दादी तो ठीक है ना? श्रीकांत ने कहा, चंपा मैं तुमसे और माँ से मिलने आया हूँ। दादी घर पर बिल्कुल ठीक है और उसने तो रट लगा रखी है, अपनी बहू से मिलना चाहती है। यह सुनकर चंपा थोड़ी शर्मा गई। दोनों अंदर जाकर माँ के वार्ड में पहुंचे तो माँ लेटी हुई कुछ सोच रही थी। चंपा और श्रीकांत को साथ देखकर खुश होती हुई बोली, अच्छा हुआ बेटा तुम आ गए, मैं तो तुम्हें ही याद कर रही थी। श्रीकांत ने आगे बढ़कर माँ के पैर छुए और चंपा गले से लग गई। माँ दोनों को आशीर्वाद देती हुई बोली, सदा खुश रहो मेरे बच्चे।
बेटा, माँ बोली, जब से तुम चंपा से मिले हो मेरी चिंता इसकी तरफ से ख़त्म हो गई है कि ये अकेली नहीं है, तुम साथ हो इसके। श्रीकांत ने कहा, माँ जी आप चिंता बिल्कुल छोड़ दो और अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दो और जल्दी ठीक होकर घर चलो। माँ ने कहा, बेटा मैं चाहती तो यही हूँ, ईश्वर की मर्जी क्या है और वो क्या चाहता है ये तो वही जाने, उसकी मर्जी के बिना तो कुछ नहीं होता ना। चंपा बोली, माँ उसकी भी यही मर्जी होगी कि तुम जल्दी से अपनी चंपा के पास वापस आ जाओ। मिलने का समय ख़त्म हुआ तो दोनों बाहर आ गए। श्रीकांत ने कहा, चंपा चलो आज मैं तुम्हारे लिए कुछ कपड़े खरीदता हूँ। चंपा ने पूछा, क्यों, मेरे पास तो कपड़े हैं। श्रीकांत ने कहा, परसों हमारी मैरिज है, कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है, और कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है तो क्या दादी के सामने तो ट्रेडिशनल बहू बनकर ही जाना होगा, तो साड़ी कुछ जेवर तो खरीदने ही होंगे। चंपा ने हाँ कह दिया, उनके लिए तो पूरा नाटक ही करना होगा। श्रीकांत ने एक बड़ी सी शॉप के सामने कार रोकी तो चंपा ने कहा, इतनी बड़ी दुकान से तो बहुत महंगा मिलेगा। श्रीकांत ने कहा, चंपा वो मेरा काम है, तुम सिर्फ अपनी पसंद से कपड़े खरीद लो, दो चार जोड़ी जो दादी के सामने पहन सको। चंपा ने कहा, ठीक है, जैसा आप कहो। कपड़े खरीदने के बाद चंपा घर चली गई। काफ़ी देर हो चुकी थी, ट्यूशन के बच्चे आ चुके थे। चंपा ने जल्दी से जो एक शावर लिया और कपड़े चेंज करके आ गई, क्योंकि वह हॉस्पिटल से आते ही बिना नहाए बच्चों के पास नहीं आ सकती थी। जब बच्चे जा चुके तो माँ की सहेली माँ की राजी खुशी लेने के लिए चंपा के पास आ गई। चंपा ने उन्हें नमस्ते करके जो अपने पास बिठाया और उनके लिए चाय बनाई और फिर उनके पास आकर बैठ गई। उन्होंने भी बड़े प्यार से चंपा की पीठ पर हाथ फेरते हुए कहा, बेटी चंपा, तेरी माँ बड़ी किस्मत वाली है जो तुझ जैसी बेटी मिली है उसे। बेटी चंपा तो बड़ी हिम्मत वाली है, सब अकेले ही झेल रही है। चंपा ने कहा, अकेली कहाँ हूँ, आप सबका साथ भी तो है ना आंटी जी। मुझे और मेरी और मेरी माँ की राजी खुशी आप पूछती रहती हो आंटी जी, इससे ही तो मुझे बहुत हिम्मत मिलती है।
आंटी भी आशीर्वाद देती हुई बोली, ईश्वर करे जल्दी तेरी माँ ठीक होकर घर आ जाए चंपा। उनके जाने के बाद चंपा सोचने लगी, कितना प्रेम करती हैं आंटी जी मुझसे और मेरी माँ पर, लेकिन इन्हें मेरी कॉन्ट्रैक्ट मैरिज का पता चलेगा तो क्या सोचेंगी मेरे बारे में। फिर अपने विचारों को झटक कर चंपा सोने चली गई, किंतु इन विचारों से इतनी जल्दी पीछा कहाँ छूटने वाला था। चंपा की पूरी रात यूं ही चिंता में निकल गई कि अब आगे क्या होगा। उसे याद आ रहा था कि किस तरह वो एक चुलबुली सी लड़की थी जो हर चीज की जिद माँ से करती थी। अच्छे कपड़े पहनना, लड़कियों की तरह घूमना फिरना सब करना चाहती थी वो। तब माँ का जवाब होता था कि चंपा, यह सब अपने पति के घर जाकर करना, यहाँ तो तेरी पढ़ाई और दो वक्त की रोटी नसीब हो जाए वही काफ़ी है। चंपा ठिनकती हुई कहती थी, हाँ माँ, वो तो बड़ा राजकुमार होगा ना जो मेरे सारे खर्चे उठा लेगा। तब माँ हंसकर कहती थी, चंपा भाग्य का क्या पता, सच में कोई राजकुमारी मिल जाए तुझे। चंपा झूठा गुस्सा दिखाकर कहती थी, हाँ माँ, चंपा इतनी अच्छी किस्मत लेकर कहाँ पैदा हुई है। माँ कहती थी, ऐसा नहीं कहते मेरी बच्ची। आखिर हालात से समझौता करना पड़ा चंपा को, क्योंकि पिता के जाने के बाद किस तरह मेहनत करके माँ ने उसे पाला था। चंपा खूब पढ़ लिख कर अपनी माँ की गरीबी हमेशा के लिए दूर कर देना चाहती थी। इसके लिए वह खूब मेहनत भी कर रही थी कि माँ की बीमारी से जूझते हुए देखकर उसके ख्वाब अधूरे रह गए। अब पढ़ाई के बारे में जब तक नहीं सोच सकती थी वह, जब तक कि उसकी माँ ठीक नहीं हो जाती। और अब तो श्रीकांत की दादी की भी देखभाल उसी की जिम्मेदारी होगी। लंबी सांस भरते हुए जो चंपा ईश्वर से कहने लगी, हे ईश्वर, सब तेरी ही मर्जी है। और फिर वह सोने की कोशिश करने लगी। सुबह जब आंख खुली तो उसका सिर बहुत भारी था। कहीं जाने की इच्छा नहीं कर रही थी, परंतु अपनी माँ के पास तो जाना ही होगा, वो तो इंतजार कर रही होगी। यह सोचकर चंदा जल्दी से उठी और अपने घर के काम निपटाए और हॉस्पिटल के लिए चल दी। अंदर वार्ड में पहुंचते ही वहां का नज़ारा देखकर वह डर गई। अंदर वार्ड में कह हर कोई जो गमगीन बैठा हुआ था। चंपा माँ के गले लगी तो माँ रोने लगी। बोली, चंपा मुझे अस्पताल से ले चल बेटा, मेरा मन नहीं लग रहा है यहाँ। चंपा ने कहा, क्या हुआ माँ?
माँ ने बताया, चंपा, पास वाले बेड पर जो नीना जी थी ना, बड़ी हंसमुख स्वभाव की थी। कल रात उनकी मृत्यु हो गई। कैसी हंसती खेलती औरत थी, कोई कह नहीं सकता था कि अंदर से इतनी बीमारी पाले थी। हंस हंस कर अपने दर्द को पीती थी। चंपा ने कहा, माँ, जिसकी जब तक जितनी लिखी है वह तब तक ही जिएगा। तुम फिक्र मत करो माँ, जल्दी ऑपरेशन हो जाएगा और तुम अपनी चंपा के साथ घर चलोगी। चंपा बाहर निकलकर फूट फूट कर रोने लगी। माँ का दुख उससे देखा भी तो नहीं जाता था। भगवान से भी उसे शिकायत की कि भगवान तुम इतने निर्दयी क्यों हो, कभी माँ को सुख नहीं दिया, उसके जीवन में अड़चने ही पैदा की हैं। अब मैं पढ़ लिख कर उन्हें खुशी देती तो मेरी माँ को तुमने ये बीमारी दे दी। अकेली बैठी अभी चंपा रोते हुए यही सोच रही थी कि श्रीकांत आ गया और उसका मूड देखकर कहने लगा, चंपा फिक्र मत करो, जो तुम्हारे हाथ में नहीं है उस चीज़ की फिक्र करने से कोई लाभ नहीं होगा, और तुम माँ के लिए इतना बड़ा सेक्रीफाइस कर रही हो मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करके, ये कोई छोटी बात नहीं है चंपा, चिंता नहीं करो, सब अच्छा होगा। श्रीकांत की बातों से चंपा को कुछ तसल्ली मिली। श्रीकांत बोला, आज तो संडे है चंपा, ट्यूशन की छुट्टी होगी। चंपा ने कहा, हाँ बच्चों की आज छुट्टी है। श्रीकांत बोला, चलो एक अच्छी मूवी लगी है, तुम्हारा मूड भी सही हो जाएगा। चंपा बोली, श्रीकांत माँ हॉस्पिटल में है, मेरा मूवी जाना अच्छा लगेगा क्या? श्रीकांत ने कहा, चंपा कल तुम कहोगी माँ हॉस्पिटल में है, मेरा खाना खाना अच्छा लगेगा क्या? अरे चंपा ये जिंदगी है, सुख दुख दोनों साथ चलते हैं, चलो तुम्हारा भी मूड सही हो जाएगा। चंपा मान गई और थिएटर की ओर चल दी श्रीकांत के साथ। लेकिन चलने से पहले चंपा ने चुन्नी से अपना मुंह ढक लिया ताकि मोहल्ले पड़े पड़ोस का कोई भी उसे मिल जाए तो खामखा बात का बतड़ंग बन जाएगा, क्योंकि किसी की थोड़ी सी खुशी लोगों को बर्दाश्त नहीं होती। उसे डर था कि कोई पहचान का मिला तो उसके बारे में क्या सोचेगा, क्योंकि चंपा जानती थी जिस मोहल्ले से वो आती है उस मोहल्ले में आज भी दुख में चाहे कोई साथ दे या ना दे, किंतु छींटा कसी में कोई पीछे नहीं रहता। इसलिए चंपा ने अपनी पहचान छुपाने के लिए चुन्नी से मुंह ढक लिया। वो कहावत भी है ना, राड़ से तो आड़ भली।
और क्योंकि कुछ लोग यही मौका ढूंढते रहते हैं। मूवी देखकर शाम को खाना खाने के बाद ही चंपा घर पहुंची। आज जल्दी सो जाना चाहती थी वह। कल कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के लिए भी जाना था। इंसान आखिर इंसान ही है, ज़्यादा स्ट्रेस भी परेशान कर देता है। सो आज चंपा खुद को रिलैक्स फील कर रही थी। जल्दी ही उसे नींद आ गई। सुबह नींद खुली तो चंपा नहा धोकर जल्दी ही तैयार हो गई। हॉस्पिटल पहुंची। अभी वक्त था माँ से मिलने में। श्रीकांत भी आ चुका था। वह चाहता था कि माँ का आशीर्वाद दोनों लें। बेशक उनको कुछ मालूम नहीं था, लेकिन अपने बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना चाहिए। चंपा और श्रीकांत अंदर पहुंच गए। माँ ने दोनों को देखा तो खुश हो गई। श्रीकांत ने पैर छुए। चंपा अपनी माँ के गले से लग गई। माँ को सगुन पाकर वो आशीर्वाद दे रही थी अपनी चंपा को और श्रीकांत को। कह रही थी, खूब खुश रहो बेटा, तरक्की पाओ, कामयाबी तुम्हारे पैर छुए, तुम्हारी लंबी उम्र हो। अनजाने में माँ दोनों को एक साथ आशीर्वाद दे रही थी। माँ का चेहरा आज खिला खिला सा था। वह दोनों से बात करती रही। मिलने का समय समाप्त होने पर चंपा और श्रीकांत वहां से एक पार्लर में पहुंचे। कार से शादी का जोड़ा कुछ फूल मालाएं उन्होंने निकाली। पार्लर वाली को समझा दिया, हल्का मेकअप करे, कोर्ट में शादी है। उसने कहा, एक घंटा लगेगा, आप बाहर बैठकर वेट कर लें। श्रीकांत बाहर बैठ गया। जब चंपा बाहर निकली तो श्रीकांत देखता ही रह गया। चंपा सादा लाल जोड़े में भी बेहद खूबसूरत लग रही थी। उसने झट से कार का दरवाजा खोलकर चंपा को अंदर कार में बैठने का इशारा किया और अगले ही पल कार श्रीकांत के बंगले की ओर भाग रही थी। घर पहुंचा तो घर की नौकरानी बेला आरती का थाल सजाए खड़ी थी। जैसे ही गाड़ी आकर रुकी, नौकरानी दौड़ती हुई खुशी से बोली, दादी जी चलो, नई बहू आ गई है। दादी तो जो बहू का इंतजार ही कर रही थी। सुबह निकलने से पहले ही श्रीकांत कहकर गया था कि आज ही आपकी बहू को घर लेकर आऊंगा। दादी ने अपनी नौकरानी बेला की मदद से दूल्हा दुल्हन का आरता किया, मिठाई खिलाई, दरवाजे के दोनों ओर हल्दी के थापे लगवाए। माना कि चंपा और श्रीकांत के लिए यह एक कॉन्ट्रैक्ट मैरिज थी, पर दादी तो हर छोटी रस्म को पूरा करना चाहती थी और चंपा को ना चाहकर भी सारे रीति रिवाज करने पड़ रहे थे। दादी की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। आज उनकी पोते की बहू घर आई थी।
अब चंपा माँ से मिलने के बाद सुबह श्रीकांत के घर जाकर दादी की देखभाल में लग जाती थी। चंपा ने मोहल्ले में बता दिया कि मुझे नाइट जॉब मिल गई है। माँ को देखने के बाद अपने घर आती, दोपहर को बच्चों को पढ़ाती, शाम को दादी के पास लौट आती। उन्हें बता रखा था कि माँ, दादी माँ को कि चंपा दिन भर सर्विस पर जाती है। यानी चंपा की जिंदगी उलझनों से भरी चल रही थी। चंपा को चिंता थी कि जब माँ ठीक होकर घर आ जाएगी तब क्या होगा, वह सब कैसे मैनेज करेगी। पर पैसा भी तो बहुत जरूरी था माँ के इलाज के लिए। चंपा की शादी श्रीकांत के साथ दोस्तों की विटनेस में कानूनी दायरे में हो गई। श्रीकांत की दादी ने अपनी नौकरानी के साथ अपनी बहू का खूब स्वागत किया था। चंपा को अपनी माँ के ठीक होकर घर आने की चिंता लगी हुई थी। वह यही सोच रही थी। चंपा दादी की कराई रस्मों के बाद काफी थक चुकी थी और आराम चाहती थी। तभी दादी ने अपनी नौकरानी बेला को कहा, बेला अपनी भाभी को उसके कमरे में छोड़ा। बेला के साथ चंपा कमरे में गई तो देखकर अवाक रह गई। कमरा काफी सजा हुआ था। आधुनिक दादी ने सुहाग सेज की पूरी तैयारी कर रखी थी। पीछे पीछे श्रीकांत भी कमरे में पहुंच गया और चंपा से बोला, सॉरी चंपा, दादी को मालूम नहीं है ना कि ये कॉन्ट्रैक्ट मैरिज है, इसलिए ऐसा उन्होंने किया है। दोनों ने मिलकर कमरे से फूल वगैरह हटाए और कमरा क्लीन किया। फिर श्रीकांत ने कहा, दादी की वजह से रूम एक ही शेयर करना पड़ेगा चंपा, मैं वहाँ सोफे पर और तुम बेड पर सो जाओ। चंपा ने कहा, जी। थके हुए श्रीकांत और चंपा जल्दी सो गए। अभी हफ्ता भी नहीं हुआ था कि श्रीकांत ने कहा, चंपा मुझे अमेरिका जाना होगा, वहाँ का काम मेरे नहीं होने से बिगड़ रहा है। अब दादी की देखभाल की जिम्मेदारी तुम्हारी है और जल्दी मैं सेटल करके वापस आऊँगा। मेरा फ़ोन नंबर है तुम्हारे पास, जब भी ज़रूरत हो तो फ़ोन कर देना। इतना सुनकर चंपा सकते में आ गई। बोली, श्रीकांत तुम इतनी जल्दी जा रहे हो, अभी तो मैं यहाँ के तौर तरीके भी नहीं सीख पाई हूँ। तो श्रीकांत कहने लगा, हाँ चंपा जाना जरूरी है और हमारी डील भी तो यही हुई थी। दादी को समझा बुझाकर अगले हफ्ते श्रीकांत चला गया अमेरिका।
चंदा का रूटीन वही था, बेला नाश्ता तैयार कर देती। चंपा दादी को खिला पिलाकर खुद नाश्ता करके निकल जाती हॉस्पिटल के लिए माँ को देखने। फिर अपने घर बच्चों को पढ़ाती। पाँच बजे श्रीकांत के घर दादी के पास वापस आ जाती। लेकिन चंपा आजकल श्रीकांत के लिए अपने दिल में एक अजीब सा खिंचाव महसूस कर रही थी। पसंद तो वह पहले से ही श्रीकांत को करती थी, लेकिन उसके जाने के बाद उसका दिल बेताब था श्रीकांत की नज़दीकी के लिए। फोन करना चाहती थी चंपा, लेकिन बिना कारण क्या कहेगी श्रीकांत से। उसने कहा था जरूरत हो तभी फोन करना, और वह फोन रख देती। लेकिन जितना खुद को रोकने की कोशिश करती उतना ज़्यादा श्रीकांत के लिए दिल धड़कता। अजीब सी कशमकश में चंपा अब फंस कर रह गई और इसी के चलते एक परेशानी ने चंपा को घेर लिया। डॉक्टरों ने जल्दी से जल्दी ऑपरेशन के लिए बोल दिया। वैसे पैसे तो श्रीकांत ने पहले ही उसके बैंक में डलवा दिए थे, पर श्रीकांत के जाने के बाद मॉरल सपोर्ट किसी का नहीं था। श्रीकांत से चंपा को दिल से मजबूती मिलती थी। चंपा की माँ के ऑपरेशन वाले दिन श्रीकांत का फोन आया। उसने कहा, चंपा तुम एक हिम्मत वाली लड़की हो, हिम्मत से काम लो, सब ठीक हो जाएगा। चंपा को श्रीकांत के सपोर्ट के दो बोल हिम्मत दे गए और माँ का ऑपरेशन हुआ और चंपा बेचैन घूमती रही। ऑपरेशन तो सफल हुआ, लेकिन डॉक्टर खुश नहीं लगे। चंपा ने पूछा तो डॉक्टर बोले कि ट्यूमर तो निकाल दिया है, लेकिन अभी खतरा टला नहीं है, क्योंकि ट्यूमर की जड़ें पेट में फैल गई हैं और वह जल्दी फिर से सक्रिय हो जाएंगी। और ऐसा ही हुआ। अस्पताल में ऑब्जर्वेशन के लिए रखी गई चंपा की मां को आठवें दिन ही पेट में जानलेवा दर्द दोबारा चालू हो गया। कहा असली बात जाने बिना माँ घर जाने की खुशी मना रही थी और चंपा से कल ही माँ ने बोला था, चंपा अब तो ऑपरेशन हुए आठ दिन हो गए हैं, अब तो मुझे छुट्टी मिल जाएगी। चंपा ने अनमना सा जवाब दिया था, हाँ माँ देखो डॉक्टर्स क्या कहते हैं। डॉक्टर्स ने घर ले जाने की जो चंपा की माँ को सख्ती से मना कर दिया था। कहा आप मरीज को दर्द के वक्त अकेले नहीं संभाल पाओगी।
अभी एक महीना हो गया था चंपा की माँ के ऑपरेशन को कि एक रात चंपा को मनहूस खबर हॉस्पिटल से मिली, माँ नहीं रही। चंपा ने रो रो कर यह सूचना श्रीकांत को दी। श्रीकांत ने चंपा को जो थोड़ा सा धीरज बंधाया और कहा कि वो जल्दी आता है और अपने कहे अनुसार ही दूसरे दिन ही श्रीकांत इंडिया आ गया। चंपा ने श्रीकांत के आ जाने तक माँ को हॉस्पिटल में ही रखने की रिक्वेस्ट की थी, जो डॉक्टर्स ने मान ली थी। उसके हालात देखकर दादी को श्रीकांत ने बता दिया था, चंपा की माँ नहीं रही तो चंपा कुछ दिन अपने घर रहेगी, बेला इतने दादी का ध्यान रखेगी और अब मैं भी आ रहा हूँ। चंपा मायूस उदास हॉस्पिटल के बेंच पर बैठी सुबकती जा रही थी। उसे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि माँ यूं ही इतनी जल्दी उसका साथ छोड़कर चली जाएगी। श्रीकांत को देखकर चंपा उसके सीने से लगकर खूब रोई। श्रीकांत ने उसके सर पर हाथ रखकर चंपा से कहा, जिसकी जितनी सांसें उस ईश्वर से मिली होती हैं चंपा, वह उतना ही जिएगा। और फिर माँ यहाँ कितना दर्द से तड़प रही थी, उसको दर्द से तो छुटकारा मिला। तो चंपा कहने लगी, श्रीकांत माँ के लिए मैंने क्या नहीं किया और माँ मुझे छोड़कर चली गई। श्रीकांत ने कहा, चंपा संसार का नियम यही है, जो आया है वो एक दिन जरूर जाएगा। समझा बुझा कर श्रीकांत माँ की बॉडी को घर ले गया। चंपा के घर मोहल्ले पड़ोस के सभी लोगों का जमावाड़ा हो गया। सभी चंपा के माँ के अंतिम दर्शन के लिए उतावले हो रहे थे। मान्यता है कि अंतिम सफर पर जाती आत्मा की यात्रा के दर्शन करना शुभ होता है। श्रीकांत को आगे आगे काम करते देख लोगों में कानाफूसी शुरू हो गई थी। सभी जानना चाहते थे कि आखिर कौन है ये, पर माहौल देखकर सब शांत थे। अंत्येष्टि चंपा ने अपनी माँ को मुखाग्नि देकर की। चंपा के दुख से सभी लोग दुखी हो रहे थे। शाम होते ही बाकी क्रियाकलाप करने के बाद श्रीकांत कौन है यह चर्चा भी जोर पकड़ती गई। चंपा ने जवाब देते हुए कहा, श्रीकांत मेरे दूर के रिश्तेदार हैं, अपनी बीमार दादी को लेकर हॉस्पिटल आए थे, वहीं उनकी मुलाकात हमसे हो गई। माँ को भी हॉस्पिटल देखने कई बार आए थे तो माँ ने ही कहा था कि चंपा अकेली है, उसका ख्याल रखना। तभी से ये माँ की बात मानकर सब कुछ कर रहे हैं। रात घिराई थी, सभी मोहल्ले पड़ोसी अपने अपने घर चले गए। चंपा और श्रीकांत अकेले रह गए थे।
पड़ोस वाली भाभी खाना रख गई थी। श्रीकांत चंपा को खाना खिलाने लगा तो चंपा ने मना कर दिया, भूख नहीं है। एक आध कौर मुंह में लिया, लेकिन फिर चंपा की रुलाई फूट पड़ी। वह और श्रीकांत के कंधे पर सिर रखकर रोने लगी थी। किसी तरह श्रीकांत ने चंपा को समझा बुझाकर सुला दिया। तीसरे दिन फूल चुगने की रस्म चंदा और श्रीकांत ने की। वो फूल बहाने गंगा जी चले गए। वहां से लौटकर चंपा बहुत रोई। आज तो माँ के अवशेष भी इस धरती पर नहीं रहे, मैं बिना माँ के कैसे रहूंगी? वो श्रीकांत से बार बार पूछती रही। श्रीकांत उसे गले लगाकर धीरज देता रहा। चंपा मजबूत पेड़ सा सहारा पाकर किसी लता की तरह उसे चिपट गई। उन्हें कमजोर क्षणों में दो बदन एक दूसरे के जो हो गए। इसके बाद श्रीकांत फिर अमेरिका चला गया। चंपा दादी की देखभाल में लग गई। बस वह दोपहर में अपने घर आती, शाम को फिर दादी के पास चली जाती। रातें चंपा की श्रीकांत की यादों में कटती। सोचती अब की बार श्रीकांत आएगा तो बता दूंगी उसे कि मैं उससे बहुत प्यार करने लगी हूँ। अभी श्रीकांत को गए हुए दो महीने ही हुए थे कि चंपा को अपने अंदर कुछ सुगबुगाहट महसूस होने लगी। उसने प्रेगनेंसी टेस्ट किया तो वह पॉजिटिव था। उसका मन किया कि अभी फोन उठाकर श्रीकांत को बता दे, किंतु कुछ सोचकर वह रुक गई। चंपा की मुसीबतें रुकने का नाम नहीं ले रही थी कि एक रात दादी को फिर हार्ट अटैक पड़ा। चंपा ने बेला की मदद से दादी को हॉस्पिटल में पहुंचा दिया था और श्रीकांत को भी फोन कर दिया था। श्रीकांत ने कि मैं तुरंत पहुंचता हूं कहकर फोन काट दिया था। चंपा और बेला सारी रात हॉस्पिटल में रुकी। दादी के पास जाने की इजाज़त उन्हें नहीं थी, पर वह बाहर रिसेप्शन पर बैठी रही। श्रीकांत की बात डॉक्टर से हो गई थी। श्रीकांत एयरपोर्ट से सीधा हॉस्पिटल पहुंचा। चंपा वहीं थी। बेला को चंपा ने घर भेज दिया था। चंपा श्रीकांत को देखते ही उसे गले लगकर रोने लगी तो उसने चंपा को धीरज बंधाते हुए कहा, चिंता मत करो चंपा, अब मैं आ गया हूँ, सब संभाल लूँगा। तो श्रीकांत ने पूछा, कब, कैसे, क्या हुआ था? तो चंपा ने बताया, रात के दस बजे तक दादी के पास ही वह बैठी हुई थी, तब तक वो बिल्कुल ठीक थी। चंपा कहने लगी, मैं खुद उन्हें सुलाकर आई थी। रात को बेला दादी के पास सोती थी।
दादी के पास किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो उस इसलिए बेला उनके पास रहती थी। उस रात दादी बेला को उठाकर बोली, बड़ी घबराहट हो रही है बेला, अपनी भाभी को बुला ला। जैसे ही बेला मुझे बुलाने आई और मैं उन्हें देखने गई तो देखते ही मुझे लगा जितनी जल्दी हो सके दादी को हॉस्पिटल ले जाना चाहिए। श्रीकांत ने कहा, चंपा तुम बहुत बहादुर हो, अच्छा किया जो समय से दादी को हॉस्पिटल पहुंचा दिया। श्रीकांत दादी से मिलने इमरजेंसी में गया तो दादी की हालत ठीक नहीं थी, वो वेंटिलेटर पर थी। श्रीकांत ने दादी का हाथ पकड़कर आवाज़ दी, दादी दादी मैं आ गया। आवाज़ सुनकर दादी ने आंखें खोली, देखा श्रीकांत को, फिर आंखें बंद कर ली और श्रीकांत के हाथ से दादी का हाथ छूट गया। श्रीकांत ने डॉक्टर को बुलाया तो डॉक्टर ने देखा और नो मोर कहा। दादी के पार्थिव शरीर को घर ले जाया गया। चंपा को तो जल्दी जल्दी दो झटके लग गए, पहले माँ अब दादी। उसका तो रो रो कर बुरा हाल था। सारी रात जो वो पार्थिव शरीर को लेकर बैठे रहे। हिंदू धर्म में कहीं कहीं दिन छिपने के बाद अंत्येष्टि की क्रिया नहीं की जाती है। कुछ खास लोग मोहल्ले पड़ोस के लोग रात को ही मातम पुरसी के लिए आ बैठे थे, जो कुछ देर बैठकर चले गए। चंपा बेला रात भर सुबकती रही। दोपहर हो चली थी, पर अभी तक अंत्येष्टि की तैयारी नहीं हुई थी, बल्कि दादी के शरीर को कोल्ड स्टोर में रखवा दिया गया था। चंपा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इतनी देर क्यों हो रही है। चंपा ने बेला से पूछा, बेला क्या हुआ, किस चीज़ के लिए देर हो रही है, किस बात की देर है? बेला ने कहा, जो सुनाई तो ऐसा पड़ रहा है भाभी कि कोई आने वाला है, उसी का इंतजार हो रहा है। बेला सोचने लगी, ऐसा कौन आने वाला है? चंपा भी यही सोच रही थी जिसका इंतजार हो रहा है। शाम होने में अब कुछ देर बची थी, तैयारियां शुरू कर दी गईं। तभी एक कैब गेट के पास आकर रुकी। चंपा ने देखा एक गोरी सी मैम उतरी उसमें से और आगे आगे दो छोटी छोटी लड़कियां डैड डैड कहती हुई भागती हुई श्रीकांत से लिपट गईं। चंपा यह सब आश्चर्य से देख रही थी। तो ये बच्चियां श्रीकांत की हैं। श्रीकांत पहले से शादीशुदा था। श्रीकांत चंपा ने जो मनी मन कहा, कभी जिक्र नहीं किया था श्रीकांत ने। तभी वो अंग्रेजन लड़की श्रीकांत के पास आकर बोली, हाय हनी। चंपा से और नहीं देखा जा सका। उसकी तबीयत बिगड़ने लगी थी। वह अपने कमरे में चली गई। थोड़ी देर बाद बेला आई और बोली, भाभी ये कमरा वो गोरी मैम और उनके बच्चों के लिए तैयार करना है, आप दूसरे बेडरूम में चले जाओ। चंपा ने कहा, बेला तुझसे यह किसने कहा है? तो बेला सर झुकाकर बोली, भाभी ऐसा साहब ने कहा है। चंपा समझ चुकी थी कि अब यहाँ उसकी ना कोई ज़रूरत है और ना ही जगह, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट दादी के स्वर्गवास तक का ही था। दादी के जाते ही कॉन्ट्रैक्ट भी खत्म हो गया। चंपा उठकर दूसरे कमरे में चली गई और श्रीकांत को अब कुछ भी बताना बेमानी था। अंत्येष्टि के बाद चंपा ने घर जाने की इजाज़त मांगी श्रीकांत से। श्रीकांत ने अपनी वाइफ से चंपा को दोस्त कहकर मिलवाया और कहा, ठीक है मैं घर आकर मिलता हूँ, क्योंकि श्रीकांत नहीं चाहता था कि उसकी वाइफ और चंपा एक छत के नीचे रहें। चंपा अपने घर चली गई। बेला को चंपा का यूं जाना बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। उसको भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा है। उसका मन कर रहा था कि इस गोरी मैम को सब कुछ बता दूं, पर उसे इंग्लिश नहीं आती थी और गोरी मैम को हिंदी नहीं आती थी। चंपा किसी तरह से कैब करके अपने घर पहुंची। घर जाकर अपने बिस्तर पर फूट फूट कर रोने लगी। कोई नहीं था उसके आंसू पोंछने वाला। जब रो रो कर थक गई तो खुद ही चुप हो गई। उसे श्रीकांत से ऐसे व्यवहार की उम्मीद बिल्कुल नहीं थी। चंपा के दिल को बहुत ठेस लगी थी श्रीकांत के रूखे व्यवहार से। वो सोच रही थी, अगर कोई जानवर भी पालता है तो भी उससे उसे प्यार हो जाता है। माना कि कॉन्ट्रैक्ट मैरिज थी, शर्तों में बंधी थी, लेकिन इतनी बेरुखी, एक बार तो उसे रोकना चाहिए था, लेकिन उसने तो एक बार रोका तक नहीं। अपनी बीवी से भी गैरों की तरह मिलवाया। सारी बात एक के बाद एक चंदा को याद आ रही थी। जो रूम दादी के सामने उसे दिया गया था, पत्नी के आते ही उससे छीन लिया गया। ऐसा निष्ठुर तो लगता नहीं था श्रीकांत। चंपा सोच रही थी अब नहीं बताएगी अपनी प्रेगनेंसी की बात श्रीकांत को।
और कोई फ़ायदा भी नहीं है। वह कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के पेपर दिखाकर कहेगा, पेज फाइव पर देखो क्या लिखा है, दोनों की मर्जी से अगर फिजिकल रिलेशन हुआ तो हो सकता है, किंतु एक दूसरे की गैर मर्जी से नहीं। हाँ, अगर मैं कोर्ट में अपील करूंगी तो बच्चे का खर्चा वगैरह के पैसे देने को श्रीकांत राजी हो जाएगा, पर मैं श्रीकांत से प्यार करने लगी थी। वह यही सोच रही थी। मैं बच्चे के बारे में श्रीकांत से जिक्र नहीं करूंगी, जो होगा मैं खुद सहन करूंगी। अब सब खत्म हो गया। चंपा सुबह उठी तो उसकी आंखें सूजी हुई थी। उसने सोचा शायद श्रीकांत का फोन आएगा, किंतु शाम के तीन बज गए परंतु श्रीकांत का कॉल नहीं आया। चंपा को बहुत बेचैनी महसूस हो रही थी। इतना कमजोर खुद को उसने कभी नहीं पाया था। उसकी मां की मौत से भी वो इतना नहीं टूटी थी, क्योंकि श्रीकांत ने सहारा जो दिया था। पर अब तो इस दुनिया में वो बिल्कुल अकेली रह गई थी। श्रीकांत ने दादी की मौत के बाद जो वह सोच रही थी कि श्रीकांत ने मुझे दूध में से मक्खी की तरह निकाल कर फेंक दिया है। आंसू थे कि चंपा का रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। चंपा सोच रही थी, जिस माँ के लिए पैसों की जरूरत थी वो भी नहीं बची। अब मोहल्ले पड़ोस वालों को क्या जवाब दूंगी। कुछ दिन में सबको पता चल जाएगा कि चंपा माँ बनने वाली है। चंपा अपनी भावनाओं पर उस क्षण काबू रखना चाहिए था। उससे बहुत बड़ी गलती हो गई। वो पछता रही थी। मनी मन उसे गलानी महसूस हो रही थी। पर वो कहावत है ना, जब चिड़िया चुग गई खेत तो अब क्या रोना, अब पछताए क्या हो तो जब चिड़िया चुग गई खेत। ये समाज तो चंपा सोचने लगी, मेरा जीना जो है कठिन कर देगा। जितना चंपा सोचती उतनी उलझनों में उलझ जाती। सुबह से चंपा ने कुछ खाया पिया भी नहीं था। तभी पड़ोस की भाभी ने दरवाजा खटखटाया। चंपा बोली, कौन है? कहकर उसने जो दरवाजा खोला तो चंपा को देखते ही भाभी बोली, अरे ननंदरानी, क्या हाल बना रखा है आपने, क्या हुआ है तुम्हें? तो चंपा बोली, कुछ नहीं, कहकर चंपा ने मुस्कुराना चाहा पर नाकाम रही। आगे बढ़कर भाभी के गले लगकर सुबकने लगी। तो भाभी ने कहा, माँ की याद आ रही है चंपा। माँ का नाम सुनकर चंपा भाभी के गले लगकर बहुत रोई। बोली, भाभी माँ के जाने के बाद बिल्कुल अकेली हो गई हूँ। वे चुप करते हुए बोली, पगली, एक ना एक दिन तो सबको जाना ही होता है, और हम है ना तेरे लिए। चल मुंह धोकर आ, मैं तेरे लिए खाना लाई हूँ, खा ले कुछ, ना नुकुर मत कर। भाभी ने चंपा को खाना खिलाया और भाभी बोली, मैं चलती हूँ चंपा, शाम को मिलती हूँ। भाभी चली गई। चंपा अपने बिस्तर पर लेट गई। दो तीन रात की जगी चंपा को नींद आ गई। न जाने कितनी देर वो सोती रही। चंपा के फोन की घंटी लगातार बजने से उसकी नींद टूटी तो श्रीकांत का नाम फोन पर की जो डिस्प्ले पर आ रहा था। चंपा का मन किया कि फोन बंद करके बिना बात किए ही जो रख दे, लेकिन उसने जो फोन उठा लिया। बोली, हेलो, तो हमारी डील तो दादी के मरने के बाद ख़त्म हो चुकी है। चंपा कहने लगी, अब क्या काम है मुझसे? उधर से श्रीकांत ने चंपा से कुछ कहा। श्रीकांत ने चंपा से कहा, चंपा घर आओ, कुछ ज़रूरी बात करना है। चंपा थोड़ी तल्लखी से बोली कि अब दादी की सांसें थम गई ना, हमारा कॉन्ट्रैक्ट भी ख़त्म हो गया, अब क्या बात करनी है आपको? श्रीकांत ने कहा कि हाँ वो ख़त्म हो गया, लेकिन कुछ बातें अभी बाकी हैं जो करना ज़रूरी है। चंपा ने कहा, ठीक है आती हूँ। कहकर चंपा ने फ़ोन रख दिया। चंपा का दिमाग कह रहा था कि अब क्यों जा रही है, सब कुछ तो ख़त्म हो चुका है, किंतु दिल श्रीकांत की ओर खिंचा जा रहा था। आखिर दिल की जीत हुई और चंपा श्रीकांत के घर पहुंच गई। बैल बजाई तो बेला ने गेट खोला। चंपा को देखकर खुश होती हुई बेला बोली, भाभी आप? वो विदेशन तो गई बच्चों को लेकर। चंपा ने कहा, बड़ी जल्दी चली गई। बेला बोली, हाँ भैया बाद में जाएंगे, उसे कुछ जल्दी थी, बच्चों की दादी के दर्शनों की जिद की थी, इस वजह से वो आई थी। उसको यहाँ का खाना पानी नहीं जमता, कल से परेशान थी। तभी श्रीकांत बाहर आ गया और बेला चुप हो गई। उसने बेला को कहा, जाओ बेला चाय बनाकर ले आओ। बेला ने कहा, जी भैया। श्रीकांत ने कहा, अब बुत बनी खड़ी रहेगी या अंदर भी आएगी चंपा? श्रीकांत के पीछे पीछे चंपा ड्राइंग रूम में आ गई। श्रीकांत ने बैठने का इशारा किया और गंभीर स्वर में चंपा से बोला, मैं जानता हूँ कि तुम जूली और बच्चों को देखकर शॉक्ड हो कि मैंने तुम्हें पहले क्यों नहीं बताया ये सब। तो मैं कहूँगा कि मैं बताना तो चाहता था, लेकिन दादी बिल्कुल नहीं चाहती थी कि मैं किसी गोरी मैम से शादी करूं। जब भी मैं जाता यही समझा कर भेजती थी कि शादी यहीं की लड़की से होगी। जूली और मैं साथ पढ़ते, फिर हमें एक दूसरे से प्यार हो गया। चंपा मन में सोच रही थी, सच ये प्यार जो ना करवा दे वह भी थोड़ा है।
और वो भी श्रीकांत के प्यार में गलती कर बैठी। श्रीकांत ने कहा, हमने शादी कर ली दादी को बिना बताए। पता है चंपा, दादी को पता चला तो मर जाएगी, पर जूली को बहू बनाने की इजाज़त कभी नहीं देगी। लेकिन दादाजी को मालूम था, वे खामोश रहे। फिर मैंने सोचा तुम्हें बता दूं, पर यह सोचकर रुक गया कि कहीं तुम्हारे मुंह से गलती से भी निकल गया तो दादी दिल पर ले लेगी। बाकी मैंने सब कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से ईमानदारी से किया। पाँच लाख रुपए तुम्हें बैंक में समय से डलवा दिए। तुम्हारा बाकी सब खर्चा भी मैंने पे कर दिया है। तुम्हारी परेशानी में तुम्हारे साथ खड़ा रहा। हाँ, वो और उस रात तुम्हारी भी सहमति थी। अब चंपा मैं यहाँ रुका हूँ, इस प्रॉपर्टी को बेचकर हमेशा के लिए अमेरिका चला जाऊँगा। मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारा खर्चा अभी भी अमेरिका से भेजता रहूँ। चंपा ने कहा, क्यों? हमारे बीच अब सब खत्म हो गया है। श्रीकांत ने कहा, हाँ तुम आज़ाद हो गई हो, आगे किसी भी अच्छे लड़के से शादी करके घर बसा लेना। चंपा बोली, वो मेरा निजी मामला है। तो वह बोला, आपको जो चंपा कहने लगी, आपको अब मुझ पर तरस खाने की ज़रूरत नहीं है। अपने खर्चे के लिए मैं खुद कमा सकती हूँ, मुझे किसी की खैरात नहीं चाहिए। तुमने पैसे दिए, मैंने जब तक तुम्हारी दादी जिंदा रही उनकी दिल से सेवा की। हमारा हिसाब किताब जो दादी के जाते ही पूरा हो गया। आप तसल्ली से जाइए। ये भूल करके कोई चंपा मिली भी थी। श्रीकांत समझ नहीं पा रहा था चंपा इस लहजे में उससे बातें क्यों कर रही है। बेला चाय ले आई। चंपा ने कहा, बेला मेरा बैग ले आओ कमरे से। बे, बेला जो बैग लेकर आ गई। चंपा बिना चाय पिए वहां से एक झटके में निकल गई। श्रीकांत कहता रह गया, अरे चंपा चाय पीकर तो जाओ, क्या हुआ चंपा, अरे क्या हुआ चंपा। चंपा बिना कोई जवाब दिए हुए वहां से जा चुकी थी। चंपा के जाने के बाद श्रीकांत ने चंपा से मिलने की या फोन पर बात करने की काफ़ी कोशिश की, पर सब बेकार गई। चंपा फिर श्रीकांत से नहीं मिली। श्रीकांत घर भी गया पर वो वहाँ भी नहीं मिली। थक हार कर श्रीकांत अपनी प्रॉपर्टी बेचकर अमेरिका अपनी बीवी बच्चों के पास लौट गया। श्रीकांत की भलाई चंपा को इसी में लगी कि वो श्रीकांत से दूर रहे अपने परिवार के साथ, क्योंकि चंपा श्रीकांत से बहुत प्यार करने लगी थी। श्रीकांत की लाइफ में उसने अपनी कोई जगह नहीं देखी। उसने निश्चय कर लिया कि वह श्रीकांत की निशानी जो बच्चे के रूप में उसके पास थी उसके साथ ही जीवन बिता देगी। पर सब कुछ इतना आसान नहीं था चंपा के लिए। पर चंपा भी कहाँ हार मानने वाली थी। हार ना मानकर सामना करने का निर्णय उसने ले लिया था।
उसे पता था दो या तीन महीने बाद ही मोहल्ले में सबको पता चल जाएगा उसकी प्रेगनेंसी का, तब सबकी सवालिया निगाहें उसकी ओर उठने लगेंगी। तो इस सब से बचने के लिए वो कुछ उपाय खोज रही थी कि वो चंपा को याद आया जब श्रीकांत और उसकी कॉन्ट्रैक्ट मैरिज हुई थी, तब फूलों की माला पहनाते हुए श्रीकांत के दोस्त जो गवाह बना था उसने उनकी एक तस्वीर ले ली थी, जिसे श्रीकांत ने डिलीट करवा दिया था। लेकिन उससे पहले उसने चंदा को वह तस्वीर शेयर कर दी थी और चंदा भूल भी गई थी, पर आज उसे याद आई तो चंपा उस तस्वीर को अपने फोन में बेसब्री से ढूंढ रही थी। आखिर उसे मिल ही गई। उसने उसे फ्रेम करवा लिया और सामने ही दीवार पर टांग दिया। एक दिन पड़ोस वाली भाभी घर आई और उस तस्वीर को देखकर चौंक गई। बोली, ननंदरानी ये क्या है? किससे नैन मटक्का चल रहा है तुम्हारा? अभी तो माँ को मरे साल भर भी नहीं हुआ। चंपा बोली, भाभी वो श्रीकांत है मेरे पति, आपने देखा था ना माँ की जो अंत्येष्टि में बढ़ चढ़ कर काम कर रहे थे। भाभी बोली, हाँ वो तो देखा था, पर शादी कब हुई तुम्हारी उसके साथ? चंपा आंखों में आंसू भरकर बोली, वो तो माँ के सामने ही माँ की मर्जी से मंदिर में हुई थी। माँ चाहती थी अगर उन्हें कल को कुछ हो जाए तो कोई तो उनकी चंपा को संभालने वाला हो। भाभी का भी दिल पसीज गया। भाभी ने कहा, अच्छा रो मत चंपा, अब बता कहाँ है श्रीकांत? तो चंपा ने कहा, वो तो विदेश में नौकरी करते हैं, सो वहीं चले गए। भाभी बोली, फिर तुझे यहाँ क्यों छोड़ गया? चंपा बोली, नहीं भाभी ऐसा नहीं है। तो भाभी बोली, फिर साथ क्यों नहीं ले गया? भाभी ने भी जैसे पुलिसिया जांच पड़ताल शुरू कर दी। तो चंपा ने भाभी को बताया, भाभी मैं श्रीकांत के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ, ऐसी हालत में प्लेन में नहीं जा सकती थी। सो श्रीकांत ने कहा, बच्चा हो जाएगा तब ले जाएगा अपने साथ। भाभी की आश्चर्य से जो उसकी आंखें फैल गईं और कहने लगी, अरे चंपा क्या कह रही है तू? चंपा बोली, हाँ भाभी, वह कह रहा था कि तुम्हारे पड़ोसी बड़े अच्छे हैं, तुम्हें कोई परेशानी नहीं होने देंगे। बस भाभी तो तारीफ सुनकर फूली नहीं समाई। फिर बोली, अच्छा चंपा तू चिंता मत कर, मैं सब संभाल लूंगी। चंपा समझ गई अब ये खबर पूरे मोहल्ले में जल्दी ही फैल जाएगी। भाभी तफ्तीश से सबको बता देगी, चंपा को जहमत नहीं उठानी पड़ेगी। और वही हुआ, चंपा सबकी सहानुभूति की पात्र हो गई।
चंपा की समझदारी से वो रुसवा होने से बच गई, लेकिन इस दिल का क्या करे जो श्रीकांत के लिए धड़कता था, बेचैन रहता था। चंपा का ना खाने को दिल करता था, ना किसी और काम में दिल लगता था। ट्यूशन भी पढ़ाना उसने छोड़ दिया था। उसने बैंक में माँ के ऑपरेशन से बचे पैसे थे जिनसे चंपा का खर्चा चल रहा था। मोहल्ले पड़ोस की औरतें चंपा का ख्याल रखती, नसीहतें देती कि ये ना खाओ वो ना खाओ, बच्चे के लिए अच्छी है। पर चंपा तो इश्क की बीमारी उसे लग चुकी थी जो घुन की तरह उसे खोखला किए जा रही थी। समय गुजरता गया, चंपा अपने दिल से हार चुकी थी। लेबर पेन से तड़पती चंपा को भाभी दो औरतों के साथ मिलकर हॉस्पिटल ले गई। उसे फौरन एडमिट कर लिया गया क्योंकि समय तो धीरे धीरे अपनी गति से बीत रहा था और उसके जो लेबर पेन शुरू हो चुके थे। चंपा को डॉक्टरों ने तुरंत एडमिट कर लिया, लेकिन डॉक्टरों के अनुसार चंपा बहुत कमज़ोर थी और डॉक्टर किसी एक को ही बचा सकते थे, बेबी या माँ। तो चंपा ने डूबती आवाज़ में कहा, डॉक्टर साहब जल्दी पेपर लाइए, मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे को बचाया जाए। और एक फ़ोन नंबर लिखते हुए कहा, इस पर कॉल करके उन्हें बुला दीजिए, कहिए चंपा आखिरी वक्त पर श्रीकांत से मिलना चाहती है। डॉक्टर ने फ़ोन लगाया, उधर से आवाज़ आई, हेलो। डॉक्टर ने कहा, I talk to Shrikant. Shrikant ने कहा, yes I am Shrikant. Doctor ने सारी इमरजेंसी बताई, किंतु चंपा के कहने पर बेबी की बात नहीं बताई। बेबी बॉय को जन्म दिया था चंपा ने, जितनी सूरत देखकर वो चंपा निहाल हो गई थी। दूसरे दिन शाम तक श्रीकांत आ चुका था। वह चंदा से जल्द से जल्द मिलना चाहता था। डॉक्टर उसे चंपा के कमरे तक ले गए। चंपा आंखें बंद किए सोच रही थी, इंतजार तो मौत और श्रीकांत दोनों का है। अब यह नहीं पता पहले मुलाकात किससे होगी। तभी कानों में एक आवाज़ सुनाई दी, चंपा मैं आ गया, श्रीकांत आ गया, आंखें खोलो चंपा प्लीज़। चंपा ने आवाज़ सुनी और इसी आवाज़ का तो उसे इंतजार था। चंपा को दुनिया से रुखसत होने से पहले आंखें खोली तो श्रीकांत को देखकर बोली, मेरे पास समय नहीं है श्रीकांत। श्रीकांत ने कहा, मैं आ गया हूँ चंपा, सब ठीक हो जाएगा। चंपा बोली, अब तो सब ठीक हो गया श्रीकांत। डॉक्टर जो बच्चे को ले आए। चंपा ने कहा, ज़्यादा कुछ नहीं कह पाऊंगी श्रीकांत, यह बच्चा मेरे प्रेम की निशानी है जो मैंने तुमसे बेइंतहा किया है।
बताना चाहती थी तुम्हें जब दादी के स्वर्गवास पर आए थे, लेकिन तुम्हारे परिवार को देखकर नहीं बताया। मैं तुम्हारे परिवार को नहीं टूटने देना चाहती थी अपने स्वार्थ के लिए, लेकिन अब इसकी परवरिश नहीं कर पाऊंगी मैं, इसलिए तुम्हारी अमानत तुम्हें सौंप रही हूँ। श्रीकांत ने चंपा का सर अपनी गोद में ले लिया और कहा, इतना बड़ा सच तुमने बताया क्यों नहीं, और तुम अकेली सब सहती रही। अब तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा चंपा, बच्चे के साथ उसकी माँ भी मेरे साथ अमेरिका जाएगी। चंपा ने कहा, अब बहुत देर हो गई है श्रीकांत। चंपा के प्राण पखेरु उड़ चुके थे किसी और अनंत यात्रा के लिए। चंपा के पार्थिव शरीर से लिपटकर श्रीकांत रोता रह गया। भाभी और सभी यह देखकर सकते में आ गई। श्रीकांत को उन्होंने पहचान लिया। उन्होंने कहा, चलो बच्चे का बाप समय से आ गया। यह सुनकर श्रीकांत सोच रहा था, कैसे पता है सबको। चंपा का पार्थिव शरीर को जब घर ले जाया गया तो चंपा के घर पहुंचकर श्रीकांत ने अपनी और चंपा की कॉन्ट्रैक्ट मैरिज वाली फोटो लगी देखी तो सारा माजरा समझ गया। श्रीकांत ने भाभी को एक ओर ले जाकर कहा, भाभी चंपा को विदाई के लिए सुहागन की तरह सजा दो। चंपा की विदाई उस मोहल्ले से सम्मान के साथ हुई। सभी के दिल में हमेशा के लिए एक थी चंपा बनकर रह गई। इस तरह यह अनोखी एक तरफा प्रेम कहानी का अंत हुआ, जिसकी शुरुआत कॉन्ट्रैक्ट मैरिज के साथ हुई थी। दोस्तों, चंपा अपनी प्रेम की निशानी अपने प्रेमी यानी अपने कॉन्ट्रैक्ट पति को सौंपकर जो इस दुनिया से रुखसत हो गई। अब श्रीकांत अपने बच्चे को अमेरिका ले गया उसकी परवरिश के लिए, और इधर चंपा एक थी चंपा बनकर रह गई। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। राधे राधे।